शर्मा जुड़ गए। शिवा, मैं आपसे आना चाहूंगी कि जिस तरह से हम तस्वीरें देख देख पा रहे हैं, कहीं ना कहीं लोगों में काफी ज्यादा आक्रोश है।
बिल्कुल कीर्ति, कल देर शाम दो युवकों की सड़क हादसे में मौत हुई थी और उन्हीं के परिजन जो कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट होने के बाद जब उनके जो शव थे वो घर पहुंचे थे, उसके बाद से ही परिजनों में आक्रोश था और वो मुआवजे की मांग को लेकर के दोनों परिवार के लोग और ग्रामीण मुख्य मार्ग पर जो एक चलता चलता मार्ग है जिसको अगर जाम कर दिया जाए तो शायद जो इंटर स्टेट ये कहा जाएगा कि अंतर जनपदी जो मार्ग है वो जाम हो सकता है। और आज सुबह से ही मृतक के परिजन अपने अपने शवों को लेकर के बैठे हुए थे और मुआवजे की मांग कर रहे थे। चूंकि ए डी एम की तरफ से दोनों की मौत पर पांच लाख तीस हजार रुपए का जो राशि है वो दे दी गई थी, देने का वादा भी कर दिया गया था, लेकिन परिजन उनके साफ तौर से दस लाख रुपए की मांग कर रहे थे। लिहाजा काफी कड़ी मशक्कत के बाद उनको समझाया बुझाया बुझाने के लिए जो मौके पर पुलिस अफसर थे, जो जिला प्रशासन के अधिकारी थे, वो काफी मान मनोवत कर रहे थे, लेकिन परिस्थितियां ऐसी बिगड़ गई कि ग्रामीणों और पुलिस के बीच में पथराव तक की स्थिति आ गई। अभी फिलहाल एक घंटे पथराव चला है, उस जो इलाके का जो पूरा एरिया है उसको बैरिकेड कर दिया गया है। सिविल पुलिस के साथ साथ पी ए सी की तमाम फोर्स जो है वो मौके पर पहुंच चुकी है। अभी हाईवे को पूरी तरीके से खुलवा दिया गया है, लोगों को चिन्हित किया जा रहा है जिन्होंने पुलिस पार्टी पर फायरिंग की थी, लेकिन मुआवजे का जो पूरी प्रक्रिया थी उसको जिला प्रशासन ने पहले ही एक उसका प्रोफार्मा तैयार कर लिया था, लेकिन चूंकि मुआवजा परिजनों को कम लग रहा था, वो लोग ये कह रहे थे कि नगद उनको दस लाख रुपए चाहिए, लिहाजा किसी तरीके से उचित कहा जाएगा। अपनी अपनी मांगे होती हैं, लेकिन सबका प्लेटफॉर्म भी होता है, इसलिए स्थिति शायद वहां पर बिगड़ गई। अभी फिलहाल पुलिस के अधिकारी यही कह रहे हैं कि स्थिति अभी कायम है, बस लोगों को चिन्हित किया जा रहा है जिन लोगों ने पुलिस पार्टी पर पथराव किया।
जिन लोगों ने पथराव किया, क्या उसके बाद किसी के पुलिस के किसी घायल होने की कोई सूचना या किसी के हताहत होने की कोई सूचना मिल पा रही है इस पूरे घटना में?
देखिए, सिविल पुलिस और पी ए सी का एक जो जवान है उनके कुछ चोटें जरूर आई हैं, हालांकि उनको प्राइमरी उपचार के लिए वहीं के जिला अस्पताल ले जाया गया है, लेकिन जो पुलिस के बड़े अफसर हैं उन्होंने मौके पर स्थिति को कायम रखने की बात कही है। लिहाजा अगर कोई भी बहुत ज्यादा चोटिल होता है तो अभी उसकी इंफॉर्मेशन शायद कुछ देर बाद मिल पाएगी। पुलिस की सबसे पहली प्रायोरिटी यही है कि उस इलाके को पूरी तरीके से बैरिकेड किया जाए ताकि इस तरीके की स्थिति दोबारा उत्पन्न ना हो।
बहुत बहुत शुक्रिया शिवा, हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी साझा करने के लिए।